हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक शेयर से रिलेटेड बातें कर रहा हूँ। Tide Water Oil Company Limited, लगभग उन्नीस सौ छत्तीस रुपये का ये शेयर है, ठीक है ना, और 1960 का इसका 52 वीक हाई भी है, मतलब अभी ही इसने बनाया है। तो क्या हो सकता है इस शेयर से रिलेटेड, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। सबसे पहले वीडियो में आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा, ओके, और लाइक कमेंट शेयर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। सीखने के लिए आपके पास वीडियोस है, जाके देखिए, काफ़ी सारी वीडियोस है। अभी मैंने वीडियो बनाई है और वो अपलोड हो रही है, तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से ढाई सौ ढाई सौ परसेंट के रिटर्न एक एक साल में बनते हुए नजर आ सकते हैं, है ना। और अच्छे से सीखना है, करियर बनाना है, पैसे बनाने हैं STOCK MARKET में, ओके। आपको शेयर क्यों भागते हैं, क्यों गिरते हैं, क्योंकि क्यों का जवाब मिलना बहुत जरूरी है और यही जवाब हम यहाँ पर अपने कोर्स में देते हैं। तो basics to advance, technical research, fundamental, साथ में क्यों क्या कैसे, risk management, risk reward ratio, सब कुछ आपको समझाया जाएगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, वन टू वन क्लासेस होगी, ऑनलाइन नोट्स दिए जाएंगे। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ तो छः महीने से एक साल उस पर प्रैक्टिस करिएगा और उसके बाद धीरे धीरे आपको समझ में आएगा कि कैसे चीज़ें यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six seven zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए और हमारा कोर्स और साथ में अगर काम करना चाहते हैं, पैसा बनाना चाहते हैं STOCK MARKET से अच्छा खासा, ठीक है, टाइम देना चाहते हैं, तो यहाँ पर इन नंबरों को नोट करके आप हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Tide Water Oil Company Limited से रिलेटेड। कंपनी की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं, is a leading manufacturing and marketer, marketer of lubricant in over 65 countries around the globe. Okay, तो यहाँ पर 65 कंट्रीज में कंपनी काम करती है और एक लीडिंग कंपनी है। यहाँ पर हम बात करें बहुत auto, automotive and industrial segment के जो लुब्रिकेंट होते हैं, ओके, उनमें यहाँ पर कैन, यहाँ पर कैटर करती हुई नजर आती है। और 1928 से यहाँ पर इनका जो एक ब्रांड है VEEDOL, आपने नाम भी सुना होगा, एड वगैरह भी आती है, ओके, उसमें ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। तो आप जाके एक बार वेबसाइट पे इनकी पे विजिट करिए, है ना, आपको समझ में आएगा इनके ब्रांड कौन-कौन से हैं, कंपनी किस तरीके से VEEDOL माइल इंस्टॉल के नाम से यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। ये सब चीज़ आपकी आइडिया आपको लगता हुआ नजर आएगा। काफ़ी पुरानी कंपनी है, ठीक है ना, इसके ऑयल्स और इसके लुब्रिकेंट यहाँ पर यूज़ किए भी जाते हैं। तो जाके एक बार देख लीजिए, आपको समझ में इसकी बिजनेस मॉडल आपको आ जाएगा। बात करते हैं कंपनी से रिलेटेड, तो यहाँ पर देखिए तैंतीस सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की कंपनी है, मतलब क्या है, SMALLCAP। SMALLCAP की बात करूँ तो दो चीज़ हमेशा याद रखिएगा। पहली चीज़ ये कि हाँ, हमारे चैनल का नाम I am Smallcap Investor है, और ये इसलिए है क्योंकि हमारी एक्सपर्टीज SMALLCAP में है। दूसरी चीज, हम बात करें SMALLCAP की, तो SMALLCAP में याद रखिएगा जब पैसे बनते हैं तो इस तरीके से बनते हैं कि आठ सौ रुपये वाला शेयर नौ सौ रुपये पे एक साल के अंदर अंदर चला गया। बट याद रखिएगा जिस तरीके से यहाँ पर पैसे बनते भी है ना, उसी तरीके से शेयर गिरता हुआ भी नजर आ रहा आता है कि यहाँ पर तैंतीस सौ रुपये वाला स्टॉक आठ सौ रुपये पे आ गया। तो इसलिए सही टाइम पे लेना और सही टाइम पे बेचना, है ना, दोनों चीज़ यहाँ पर बहुत ज़रूरी है और उसको हम अपने कोर्स में कवर करते हैं कि आपको जवाब देते हैं कि क्यों SHARE KO KAB बेचना चाहिए और कब यहाँ पर खरीदना चाहिए। तो ये हो गई बात इस पर्टिकुलर, अ, इस चीज़ से रिलेटेड। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पर और भी चीज़ों की। और चीज़ क्या है इसके फाइनेंशियल्स। तो आगे बढ़ते हैं, तो फाइनेंशियल से रिलेटेड आगे बढ़ेंगे तो जानेंगे कि कंपनी के अभी रिजल्ट आए हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कंपनी लगातार अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है, ठीक है। बीच में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हुआ था, बट इतना खास ऊपर नीचे नहीं हुआ था, थोड़ा सा ही हुआ था। और यहाँ पर आप देखोगे तो ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कंपनी के सेल्स अच्छे खासे हैं। क्वार्टरली बेस पे थोड़े से डाला है बट स्टिल ठीक है, अच्छे हैं। और यहाँ पर आप नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पर हाईएस्ट एवर आता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है। नेट प्रॉफिट देखोगे तो नेट प्रॉफिट आपको समझ में आएगा कि कंपनी का बारह क्वार्टर में हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट और ईपीएस वगैरह बढ़ा है और मार्जिन भी अच्छे खासे आते हुए दिखाई दिया है। तो ओवरऑल हम बात करें, ओवरऑल कंपनी कैसी है, अच्छे खासा काम करती हुई नजर आ रही है। साथ में हम ईयरली बेस पे बात करें तो ईयरली बेस पे आपको समझ में आएगा कंपनी नौ सौ करोड़ से उन्नीस सौ करोड़ की सेल्स पे पहुंच चुकी है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो तिरसठ करोड़ से एक सौ तैंतालीस करोड़ रुपए तक यहाँ पर नेट प्रॉफिट में यहाँ पर पहुंच चुकी है। अच्छा खासा कंपनी ईयरली क्वार्टरली बेस पे काम कर रही है। और रिजर्व्स की बात करें, देखिए रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बोरोइंग की बात करें, बोरोइंग ना के बराबर है, डेट फ्री शेयर है, ठीक है। साथ में यहाँ पर देखिए तेईस का पी है, इंडस्ट्री का भी थर्टी सिक्स का है, तो अभी भी सस्ता नजर आता है, बट स्टिल मैं हमेशा कहता हूँ पी के बेस पे काम नहीं करना। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नजर आती है, दो का फेस वैल्यू भी है, ठीक है। डिविडेंड भी कंपनी देती है। यहाँ पर आप देखेंगे रिटर्न ऑन एसेट भी यहाँ पर अच्छा खासा कंपनी को मिलता हुआ नजर आता है। किसी तरीके का प्लेजिंग नहीं है और डेट फ्री यहाँ पर शेयर है। बात करें और थोड़ी सी तो दस करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में, तिहत्तर करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट में, और कैश की बात करें इकतालीस करोड़ रुपीस का कैश भी पड़ा हुआ है कंपनी के पास। ट्रेड रिसीवेबल अच्छा खासा कंपनी को मिलता रहता है। और यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी का प्रमोटर्स, प्रमोटर्स के पास लगभग sixty two point two seven percent के शेयर है, जो कि लास्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आए, जो कि पॉजिटिव चीज है। एफ आईज भी यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, डी आईज के पास थोड़े बहुत कम है शेयर, पब्लिक की हिस्सेदारी भी बत्तीस परसेंट के आसपास है, जिसमें से थर्टी सेवन से यहाँ पर थर्टी टू होती हुई नजर आई है। तो इसे यहाँ पर देख सकते हैं। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स लगभग पैंसठ हजार के आसपास है, तो मतलब ज़्यादा लोग अभी यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में नहीं जानते हैं, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। तो उसका भी फायदा कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर शेयर में मिलता हुआ नजर आ सकता है। अब क्या है तो फाइनेंशियल्स की बात करें, फाइनेंशियल्स अच्छे खासे हैं, इस क्वार्टर के रिजल्ट काफ़ी अच्छे खासे हैं, है ना, हाईएस्ट एवर पिछले बारह क्वार्टर के आते हुए दिखाई दिए हैं नंबर्स। अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है, बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा।
बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, खुद की मेहनत करनी है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछना है और इन यहाँ पर आप वीडियो जाके देख के सीख सकते हैं और इन नंबरों को नोट करके कोर्स कर सकते हैं, है ना, वहाँ पर सीख सकते हैं अच्छे से। अगर आपको STOCK MARKET में करियर और पैसे बनाने हैं और साथ में काम भी करना है तो भी यहाँ पर इन नंबरों को नोट करके इंक्वायरी कर लीजिए, इंक्वायरी का कोई पैसा नहीं है। बात करते हैं टाइड वाटर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेज टू, जो हम कहते हैं स्टेज टू का शेयर है ये, और अच्छा खासा यहाँ पर अभी एक ब्रेकआउट भी होता हुआ नजर आया है। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे से एक अच्छा खासा ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है। अब क्या कर सकते हैं, सबसे पहले याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, सिंपल चीज़ों को सिखाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। अ, मुझे लगता है कि सबसे पहली बात तो अ, जब कल मार्केट ओपन होगी तो शायद अपसाइड ओपन होती हुई नजर आएगी, बट स्टिल आपको अगर मौका मिल जाता है इस पर्टिकुलर एरिया में, है ना, या फिर इस पर्टिकुलर 1846 के आसपास, तो यहाँ पर एंट्री बनती है। एक छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाइएगा, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा शेयर में, जैसे ही टाइम देंगे तो आपको समझ में आएगा शेयर भागता हुआ नजर आएगा और 91% के रिटर्न यहाँ पर 92% के रिटर्न आपके लिए आँखें बंद करके बनते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर कभी ये छत्तीस सौ चौहत्तर रुपये तक इसने 2021 में बनाया था, गिरावट हुई और अब दोबारा अपने स्टेज टू की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है शेयर, ठीक है ना। ऑयल से रिलेटेड है तो इस चीज को हमेशा याद रखिएगा कि ऑयल के प्राइजेस का इस पर्टिकुलर शेयर पे भी असर पड़ता हुआ नजर आ सकता है, है ना। फ्लक्चुएशन जितना अगर तेल का प्राइस बढ़ा तो कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट इस पर्टिकुलर शेयर पे आएगा, जिसकी वजह से यहाँ पर इसके पर्टिकुलर नंबर्स पे इफेक्ट आता हुआ दिखाई देगा। जो नंबर्स अभी अच्छे खासे दिखाई दे रहे हैं वो थोड़े से कम भी हो सकते हैं, है ना, और उसका वजह से कहीं ना कहीं घाटा हो सकता है। तो हमेशा हर ऑयल के स्टॉक्स में और इस तरीके से रिसर्च एनालाइज करके, है ना, आपको रिसर्च करके आपको सब चीज़ सोचना है। तो जब आप इस तरीके से आप सोचना शुरू करेंगे, टाइम देंगे STOCK MARKET में, है ना, जब आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो जाएगा तो फिर आप ही यहाँ पर याद रखिएगा अच्छा खासा काम करते हुए नजर आओगे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है, लाइक कमेंट शेयर करना है, ओके, और इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much, God bless.